लीक Hye, बुट्प मॉणिंग दियर स्टूटेंट्स फ्लास ते शीक्स्तूड टूड़ी वदय को wij।ू कि सेachet नोमम 8 यहिएं यॡियों एन यॡियों इंभ्यू जिसंटे है adalah meaning है अग जो में कठे देखे तो कुछ कहते कुछ और है और होता कुछ और है means usual जो meaning है उससे हटकर meaning होता है match the following idioms with their meaning तो यहाँ पर आपकी इस column में यहाँ पर idioms दिवी हैं कुछ जो 1 से लेकर 15 तक है और यहाँ पर उनके क्या है meaning है A से O तक यह आपको आपस में match करने है let us understand them by one by one first one is to strike while the iron is hot means इसका क्या meaning है जब लोहा गरम हो तब ही उस पर चोट करने चाहिए और इसका meaning यदि हम बोलना चाहे तो क्या है यानि कि जब भी भी हमें मोका मिले तो उसको हाथ से जाना नहीं चाहिए first का to seize a good opportunity with when it comes कि अच्छी जो opportunity मोका है उसको ले लेना चाहिए जब भी भी वो आता है उसी time second है evolve in ship's clothing भेडिया किसके clothing में बटा ship की अब इसका meaning यह थोड़ी नहीं है कि हम भेडिये की बात कर रहे है हम कहना wolf और ship का example देके क्या कहना चाहरे है a wicked man who pretends to do good wicked क्यों होता बुरा अदमी ऐसा बुरा अदमी जो दिखावा करता है pretend क्यों होता बेटा दिखावा करना to do good अच्छा करने की समझ में आया बेटा now the third one to kill the goose that lays the golden eggs ऐसी बत्त को मार देना ऐसी goose को मार देना जो आपको क्या देती है golden eggs इसके जरी हम क्या कहना चाहते है बेटा to sacrifice future gains future के हमें जो gain होने profit होने उसको sacrifice कर देना खतम कर देना in order to satisfy present needs present needs को satisfy करने के लिए यानि कि presents में अपनी needs को satisfy करने के लिए लालच के चक्कर में हम क्या कर देते हैं जो हमारे पास source और उसको उसी time खतम कर देते हैं to make the hay while the sun signs यानि कि बहती गंगा में हाथ दोना इसका क्या मिनिंग होता है बहती गंगा में हाथ दोना और इसका जो मीनिंग actually हम कहना जाते हैं to make the earliest use of one's opportunity यानि कि कोई भी opportunity का उसी time यूज कर लेना उसका फाइदा उठा लेना चलो ये काम हो रहा है हमारा भी काम हो जाए तो उसका बोलते हैं to make hay while the sun shines to beat around the bush यानि कि बातों को गोल गोल कहना सीदे तरीके में ना कहना और इसका meaning है बिटा not speaking directly about the issues जो भी matter है issue है उसके बारे में directly बात ना करना to kill two birds with one stone एक पत्थ दो काज यानि कि दो पक्षियों को मारना एक ही पत्थर से और हिंडी में आप इसको यूज करते हैं एक पत्थ दो काज to gain two benefits at the same time same time पर एक ही काम करके आप दो benefits जब लेते हो उसके लिए आप क्या वड़ करते हो yes he is so good that he killed the two birds with one stone to play fast and lose reckless and irresponsible ऐसा उधानी बरतना या गैर जिमेवार होना उसके लिए क्या बोलते हैं to play fast and lose number eight बिटा to judge a man by his clothes to judge a man by his clothes यानि कि हम किसी person को उसकी clothes को देखकर क्या कर लेते हैं judge कर लेते हैं कैसा भी बोलते भी तो है don't judge a book by its cover इसे ही इसमें है जो है आपका to be taken in by a person's appearance appearance क्या होता है look यानि कि हम person को वैसा ही मान लेते हैं जैसे उसके appearance है चाहे उसके अंदर कितना भी knowledge हो बट हम उसको क्या जाखते हैं उसके appearance से ही जानते हैं तो हमने ये one to eight की हैं बिटा I hope आपको समझ में आ गई है और इसको ध्यान से आप learn भी करना आपकी जीके में भी काम आएंगी language को end बिच करती है beautiful बनाती है तो हर धंक से ही आपके काम आने वाली